हेलो बच्चों, बॉटनी फ़र्स्ट ईयर की क्लास को आगे बढ़ाते हुए हम आज जो क्लास अध्ययन करने वाले हैं वो है फियोफाइसी। अब तक हमने सिलेबस के अनुसार वर्ग साइनोफाइसी और वर्ग क्लोरोफाइसी को डिस्कस किया। हमने उसमें उपस्थित विभिन्न जनरा की बात करी। आज हम जो वर्ग चालू कर रहे हैं वो है फियोफाइसी। इसके सामान्य लक्षण इस प्रकार हैं। फियोफाइसी वर्ग जो है उसमें 240 वंश व लगभग 1500 जातियां हैं और इन शैवालों में chlorophyll A, chlorophyll B, carotene व ज़ैंथोफिल के अतिरिक्त एक भूरे रंग का ज़ैंथोफिल वर्णक उपस्थित है। यानी कि फियोफाइसी में एक भूरे रंग का ज़ैंथोफिल वर्णक फ्यूकोज़ैंथिन उपस्थित है जो इन शैवालों को विशिष्ट रंग प्रदान करता है और इसी कारण से इन्हें ब्राउन एल्गी भी कहा जाता है। कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि फियोफाइसी वर्ग को ब्राउन एल्गी या भूरे शैवाल क्यों कहा जाता है? क्योंकि उसमें एक वर्णक ज़ैंथोफिल वर्णक फ्यूकोज़ैंथिन की अधिकता पाई जाती है जो इन शैवालों को विशिष्ट भूरा रंग प्रदान करता है। जो फियोफाइसी के सदस्य हैं वो जो है मैराइन अधिकांशतः हैं और कुछ जो जातियां हैं वो अलवण जलीय वाली भी हैं। ये शैवाल सामान्यतः ठंडे जल में पाए जाते हैं, परंतु एक्टोकार्पेल्स, डिक्टियोटेल्स गणों के वंश तथा सरगसम जो है वो उष्ण जल में पाए जाते हैं। ये जो जनराज हैं या इन भूरे शैवालों के जो सदस्य हैं वो चट्टानों पर एक बिंबाव अथवा शाखित स्थाप स्थापक स्थापांग यानी होल्ड फास्ट, स्थापांग यानी होल्ड फास्ट द्वारा चिपके रहते हैं। और इन शैवालों में वायु आशय यानी एयर ब्लडर्स भी होते हैं जो इनको उत्प्लावकता प्रदान करते हैं। फियोफाइसी जो वर्ग के सदस्य हैं वो भारतवर्ष में पश्चिमी तट, द्वारिका, ओखा, पोरबंदर, मालदीव, लक्षद्वीप, इन पर या मद्रास से कन्याकुमारी तक हम कह सकते हैं दक्षिण पूर्वी तट पर सामान्य रूप से पाए जाते हैं। फियोफाइसी वर्ग के जो कुछ प्रमुख लक्षण हैं वो इस प्रकार हैं। इनका थैलस अपेक्षाकृत जटिल होता है। इस वर्ग में एक कोश के अथवा सरल तंतुल रूपों का अभाव होता है, यानी कि हम जैसे जैसे शैवालों के एडवांसमेंट की तरफ बढ़ते हैं वैसे वैसे सुकाय या थैलस में जटिलता प्रारंभ होती है। तो जो ब्राउन एल्गी है वो अपेक्षाकृत जटिल संरचना वाले होते हैं। इसमें थैलस संरचना के निम्नलिखित प्रारूप पाए जाते हैं। हिट्रोट्राइकस यानी विषम तंतुक रूप जो है वो एक्टोकार्पस में देखने को मिलता है।
विषम तंतुक यानी कि जिसमें दो प्रकार के तंतु हों, यानी प्रोस्टेट इरेक्ट सिस्टम और ये प्रोस्टेट सिस्टम, यानी कि सीधा अक्ष हो और ज़मीन के जो पैरेलल जो अक्ष होता है वो कहलाता है प्रोस्टेट तंत्र। तो इसमें दोनों तरह के तंत्र पाए जाते हैं, इरेक्ट और ये प्रोस्टेट, इसलिए इसे विषम तंतुक भी कहा जाता है। जो दूसरा रूप है वो है बहुअक्षीय निर्माण रूप, यानी कि मल्टी एक्शियल। तीसरा है एकाक्षी आभासी पेरेन्काइमा प्ररूप और चौथा है पेरेन्काइमी प्ररूप। जो हमारे सिलेबस में है वो केवल विषम तंतुक फॉर्म एक्टोकार्पस है, जो कि फियोफाइसी वर्ग का मेंबर है। लेमिनेरियल्स तथा फ्यूकेल्स गणों में होल्डफास्ट, वृंत तथा ब्लेड में विभेदित होता है। वृंत एवं ब्लेड के उत्तक एपिडर्मिस, कोर्टेक्स तथा केंद्रीय मज्जा में विभेदित होते हैं। थैलस की जो वृद्धि होती है वो शीर्षस्थ पाई जाती है। डिक्टियोटेल्स में, फ्यूकेल्स में अंतर्वेशी पाई जाती है लेमिनेरियल लेमिनेरियल्स में और ट्राइकोथेलिक पाई जाती है एक्टोकार्पेल्स में। जो कोशिका भित्ति होती है फियोफाइसी सदस्यों की, वो दो परतों में विभेदित होती है। जो बाह्य परत है वो श्लेष्मीय परत है, यानी कि लिसलिसी, जो कि एल्जिनिक तथा फ्यूसिनिक अम्लयुक्त होती है। अतः अंतःपरत जो है सेलुलोज से निर्मित होती है। एल्जिनिक अम्ल जो है आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। लेमिनेरिया सार्गेसम व एस्कोफिलम से प्राप्त इस अम्ल का उपयोग कृत्रिम सिल्क तथा एडहेसिव बनाने में किया जाता है। बच्चों, ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो परीक्षा में अक्सर पूछा जाता है कि फियोफाइसी वर्ग के सदस्यों की इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस क्या है, या जो एल्जिनिक एसिड है वो किन सदस्यों से या किस वर्ग के सदस्यों से मिलता है। तो ये उत्तर तुम्हारे इस पॉइंट में निहित है। इसमें क्या होता है, कोशिका भित्ति जो होती है वो दो परतों में विभेदित होती है। जो बाह्य परत है उसमें एल्जिनिक अम्ल और फ्यूसिनिक अम्ल पाया जाता है और जो अंतः परत है वो सेलुलोज से निर्मित होती है। जो एल्जिनिक एसिड जो मिलता है सेल वॉल से, आउटर सेल वॉल से, वो आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। इसका कृत्रिम सिल्क बनाने में तथा ये एडहेसिव यानी जो चिपकाने वाला पदार्थ होता है उसे हम एडहेसिव कहते हैं, एडहेसिव बनाने में किया जाता है। कोशिका द्रव्य में छोटी छोटी रिक्तिकाओं के अतिरिक्त अपवर्तन पिंड भी पाए जाते हैं, जिन्हें फ्यूकोसन वेसिकल भी कहते हैं। क्रोमेटोफोर्स जो इसमें होते हैं वो चपटे तथा बिंबाव होते हैं और इनमें chlorophyll A, chlorophyll C, beta beta एवं सी कैरोटीन तथा जेंथोफिल के अतिरिक्त भूरे रंग का वर्णक फ्यूकोजेंथिन, जिसका फॉर्मूला है C forty H fifty six O six, प्रचुर मात्रा में पाया जाता है।
क्लोरोफिल तथा कैरोटीन का रंग फ्यूकोजेंथिन की अधिकता के कारण छिप जाता है, इसीलिए ही ये रंग के भूरे दिखाई देते हैं। जो प्रकाश संश्लेषी पट्टिकाएँ हैं, वो थाइलाकोइड्स से निर्मित होती हैं। इनमें संचित भोज्य पदार्थ जो है, वो लेमिनेरिन और मैनिटोल है। ये इंपॉर्टेंट करेक्टर है। ये परीक्षा में अक्सर पूछा जाता है कि फियोफाइसी सदस्यों में संचित भोज्य पदार्थ किस रूप में स्टोर्ड होता है तो लेमिनेरिन और मैनिटोल इनमें स्टार्च का अभाव होता है। जो कोशिकाएँ हैं, वो एक केंद्र की है और इसमें जो जनन है वो वेजिटेटिव, एसेक्सुअल, वेसेक्सुअल विधियों द्वारा होता है। कायिक जनन सामान्यतः थैलस के खंडन से या टूटने से होता है और कई मेंबर्स में फियोफाइसी के कई सदस्य, सभी सदस्यों में जो अलैंगिक जनन है वो जू स्पोर्स द्वारा होता है। एक्टोकार्पेल्स तथा स्पेसिरियल्स में चल बीजाणुओं का निर्माण यूनिलोक्यूलर और प्लूरिलोक्यूलर एक कोष्ठीय अथवा बहुकोष्ठकीय बीजाणुधानियों में होता है। चल बीजाणुधानी सॉरी चल बीजाणु जो है वो एक केंद्र की होता है, द्विकशाभिक यानी बाइफ्लैजिलेटेड व नाक रूपी यानी पायरीफॉर्म होता है। इनमें क्रोमेटोफोर्स और कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल उपस्थित होते हैं। फियोफाइसी सदस्यों में लैंगिक जनन में विविधता पाई जाती है। एक्टोकार्पेल्स व स्फेसिलेरियल्स गणों के सदस्य आइसोगेमस, कुछ मेंबर्स में एनाइसोगेमस यानी असमयुग्मकी और कुछ मेंबर्स में विषम युग्मकी प्रकार का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है। जो युग्मक है और चल बीजाणुओं के समान द्विकशाभिक होते हैं, यानी जो गैमेट्स होते हैं वो जू स्पोर्स के समान द्विकशाभिक होते हैं। अधिकांश भूरे शैवालों में निषेचन जो होता है यानी फर्टिलाइजेशन जो होता है वो बाय होता है। द्विगुणित युग्मनज में अर्धसूत्रण नहीं होता, ये इंपॉर्टेंट करेक्टर है बच्चों। जो टू एन जाइगोट बनता है उसमें अर्धसूत्रण यानी कि रिडक्शन डिवीजन या मियोसिस नहीं होता, अतः ये सीधे ही अंकुरित होकर द्विगुणित थैलस का निर्माण करते हैं। भूरे शैवालों को या इनमें तीन प्रकार के जीवन चक्र पाए जाते हैं, आइसोमॉर्फिक, एना हिट्रोमॉर्फिक और डिप्लॉन्टिक प्रकार के अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन इनमें देखे गए हैं। अब हम बात करते हैं फियोफाइसी वर्ग यानी भूरे शैवालों के क्लासिफिकेशन की। फ्रिश ने कायिक संरचना तथा लैंगिक जनन यानी वेजिटेटिव स्ट्रक्चर और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के आधार पर फियो फियोफाइसी वर्ग को नौ गणों में या नौ ऑर्डर्स में बांटा, जबकि स्मिथ ने जीवन चक्रों के आधार पर फियोफाइटा वर्ग डिवीजन को तीन सब क्लासेस में विभक्त किया। पहला है आइसोजनरेटी। इस उपवर्ग के शैवालों में दो आइसोमॉर्फिक पीढ़ियों का एकांतरण होता है। इस उपवर्ग को पाँच गणों में विभक्त किया, जिसमें एक्टोकार्पेल्स भी है। अर्थात जो तुम्हारे कोर्स में सदस्य है एक्टोकार्पस, वो ऑर्डर एक्टोकार्पेल्स और सब क्लास आइसोजनरेटी का सदस्य है। जो दूसरा है वो है हिट्रोजनरेटी। हिट्रोजनरेटी में इस विषम आकृतिक पीढ़ियों का एकांतरण होता है, यानी ये इन भूरे शैवालों में दो विषम प्रकार की आकृतियाँ या दो फॉर्म्स, दो पीढ़ियाँ बनती है जिनका अल्टरनेशन होता है। और तीसरा जो उपवर्ग है वो है साइक साइक्लोस्पोरी। इस उपवर्ग के शैवालों में पीढ़ी एकांतरण नहीं पाया जाता, इसमें केवल द्विगुणित प्रवस्था होती है और इस गण में, इस उपवर्ग में केवल एक गण फ्यूकेल्स को रखा गया है। बच्चों, ये थे वर्ग फियोफाइसी के जनरल करेक्टर्स और फियोफाइसी का फर्दर क्लासिफिकेशन जो कि स्मिथ फ्रिश के द्वारा दिया गया है और स्मिथ के द्वारा दिया गया है। फ्रिश के द्वारा जो है सीधा ऑर्डर्स में विभाजित किया है, जिस जिसमें नौ गणों को सम्मिलित किया गया है और स्मिथ ने इसे तीन सब क्लासेस में बांटा है और हर सब क्लास को अलग-अलग ऑर्डर्स में डिवाइड किया है। जो एक्टोकार्पस मेंबर है तुम्हारे कोर्स में, वो उपवर्ग आइसोजनरेटी का सदस्य है और ऑर्डर एक्टोकार्पल्स का मेंबर है, जिसका अध्ययन हम अगले टर्न पे करेंगे बच्चों। तब तक के लिए धन्यवाद।